छत्तीसगढ़ के बालोद जिले के हजारों मनरेगा मजदूरों के वर्ष 2022-23 का बयासी लाख इक्यावन हजार रुपये राज्य सरकार में अटक गए हैं। मजदूरों को अब तक भुगतान नहीं हो पाया है, जिसकी वजह से मजदूर चिंतित हैं। ये उन मजदूरों का भुगतान है जिन्होंने 100 दिवस से अधिक अतिरिक्त कार्य किया है, यानी कि 100 दिवस से अतिरिक्त दिन में किए गए काम का भुगतान जो राज्य सरकार को करना था वो नहीं हो पाया है। लगभग 40 हजार 446 मानव दिवस का बयासी लाख इक्यावन हजार मजदूरों को भुगतान किया जाना बाकी है। अभी बीते अप्रैल में ही मनरेगा मजदूरों को मिलने वाली दर में 17 रुपये की बढ़ोतरी की गई है। पहले 204 रुपये मजदूरी दर थी, अब वो बढ़कर 221 रुपये हो चुकी है। लेकिन जो 2022-23 का भुगतान बकाया है वो 204 रुपये की दर से है। मनरेगा विभाग के अधिकारी की माने तो वित्त विभाग मंत्रालय में फाइल पहुंच गई है। दरअसल छत्तीसगढ़ में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम श्रमिकों को 1 अप्रैल 2023 से प्रतिदिन 221 रुपये की मजदूरी मिल रही है। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने मनरेगा के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए राज्यवार प्रतिदिन मजदूरी की दर का राजपत्र में प्रकाशन कर दिया है। इसके अनुसार छत्तीसगढ़ के मनरेगा मजदूरों को प्रतिदिन मजदूरी में 17 रुपये की बढ़ोतरी से दी जाएगी। मनरेगा के तहत काम करने वाले, हाथ से मेहनत करने वाले कर्मचारियों के लिए बड़ी राहत है। छत्तीसगढ़ के मजदूरों के लिए 221 रुपये प्रतिदिन की मजदूरी तय की गई है। ये नई दर 1 अप्रैल 2023 से लागू हो गई है। इसके लिए केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए 204 रुपये मजदूरी दर निर्धारित थी, लेकिन नए वित्तीय वर्ष के लिए इसमें 17 रुपए की बढ़ोतरी की गई है। जिला मनरेगा अधिकारी ने बताया कि 100 दिवस के ऊपर अतिरिक्त कार्य करने वाले मजदूरों का बीते वर्ष 2022-23 का बयासी लाख इक्यावन हजार भुगतान होना शेष है। क्या आपके भी गांव में मनरेगा मजदूरों का भुगतान लंबित है? हमें कमेंट करके आप अपनी राय ज़रूर दीजिएगा।